बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो सिर्फ ऐसी चीज़ों को मानते हैं जो साइंस से प्रूव्ड है।
जी।
तो आज के ज़माने में जो वेस्टर्न साइंटिस्ट प्रूव करते हैं उसमें विश्वास रखते हैं, और उसी पर्सपेक्टिव से मैं आपको आ, हमारे धर्म, हमारे संस्कृति के बारे में पूछना चाहूँगा। आज के ज़माने के साइंटिफिक पैरेलल्स क्या है हिंदू धर्म को लेके?
ठीक है। आ, एक तो हमने बात की हनुमान चालीसा की, वहीं से शुरू करते हैं कि सन और अर्थ का जो डिस्टेंस है वो परभानु वाली जो दो लाइनें हैं हमारे हनुमान चालीसा में, उसमें प्रॉपरली लिखा हुआ है, मतलब लाइट ईयर्स में डिस्टेंस हमने एक्सप्लेन किया हुआ है।
जी। हम्म। हम्म। जी। जी।
बहुत कई सौ कई हजार साल बाद फिर एक दिन नासा ने बताया कि अर्थ और सन का these many light years, this is the distance. तब दुनिया को मालूम चला। We have been very bad marketers. हम हमने ज्ञान बहुत फैलाया, लेकिन हम क्रेडिट लेने में बहुत पीछे रह गए चीज़ों को। जैसे एक एक व्यक्ति थे सुश्रुत। सुश्रुत ने सुश्रुत को मतलब अपने ही कास्ट से निकाल दिया गया था, क्योंकि वो गंगा में और दूसरी नदियों में जो डेड बॉडीज बहती थी, पहले युद्ध में जो मर जाते थे उनको बहा दिया जाता था, सबकी अंत्येष्टि नहीं की जाती थी। तो उनकी बॉडीज को निकाल के ये उनकी बॉडीज कि, किसी एक बॉडी में मान लीजिए कान कट गया है और दोनों हैं तो डेड बॉडीज, दूसरे में कुछ और कट गया तो इसका कान निकाल के उसको लगा देते थे। वो गंगा के दूसरे किनारे बैठ के ये सब करते थे, तो उनको बहुत ही अशुद्ध माना जाता था। उन्होंने ये सब करते करते जो भी सीखा वो डॉक्यूमेंट करना शुरू किया। उन्होंने डॉक्यूमेंट की 27 वॉल्यूम्स, उसको कहते हैं सुश्रुत संहिता। और ये मतलब ये सच में अभी भी एग्जिस्ट करती हैं, ऐसा नहीं कि हवा हवाई बातें हो रही हैं।
हम्म।
वो सुश्रुत संहिता यहाँ से पर्शियन लैंग्वेज में कन्वर्ट हुआ और अरेबिक कंट्रीज गया, वहाँ से इंग्लिश में कन्वर्ट हुआ और यूएस यूके वेस्टर्न कंट्रीज पहुंचा, और वहाँ से it came back becoming plastic surgery to us,
ये फादर ऑफ सर्जरी माने जाते हैं Sushruta.
father of surgery. तो हम we are the first plastic surgeons of the world.
हम्म।
अब देखिए अभी दिवाली पास है, आप दस लोगों से पूछेंगे तो उसमें नौ लोग नहीं बता पाएंगे कि धनतेरस हम लोग क्यों मनाते हैं। धनतेरस धन्वंतरी के नाम पे मनाया जाता है, धन्वंतरी को बोला जाता है first doctor of the world. तो सागर मंथन वाली कहानी में आप जाएंगे तो अमृत कलश लेके जो व्यक्ति निकला था वो धन्वंतरी थे।
हम्म।
He was a demigod, half man half god. उन्होंने पूरी दुनिया और हम लोगों को मेडिसिन सिखाया। तो इसीलिए अभी तक फाइट चलता रहता है कि आयुर्वेदिक अच्छा है कि एलोपैथी अच्छा है कि कौन सा। अब आप ग्रेविटेशनल फोर्स पे आ जाइए।
हम्म।
उसके पहले प्लैनेट्स पे चलते हैं। सिक्सटीन हंड्रेड सिक्सटीन हंड्रेड वाले ईयर में, सिक्सटीन हंड्रेड एट और समथिंग में पहला टेलीस्कोप बना और नासा ने बताया, वेस्टर्न कंट्रीज ने बताया हमको कि सूरज है और नाइन प्लैनेट्स हैं जो उसका रिवॉल्व कर रहे हैं। क्या आपको लगता है कि जिस दिन इन्होंने सूरज और नाइन प्लैनेट्स बता के उसको सोलार सिस्टम बोला, उसके बाद हम लोगों ने सौर मंडल शब्द का इजाद किया? हम पहले से जानते थे। कैसे जानते थे? इसका प्रूफ यह है कि सोलह सोलहवीं शताब्दी के पहले से हम नौ ग्रहों की पूजा कर रहे हैं ना।
हम्म।
नौ ग्रहों की पूजा पंद्रहवीं शताब्दी से या चौदहवीं शताब्दी से शुरू नहीं हुई। छः सौ six hundred and sixty eight CE में एक व्यक्ति का देहांत हुआ, उनका नाम था ब्रह्मगुप्त। उन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी थी उस समय। उन्होंने एक किताब में एक लाइन लिखी थी, उन्होंने लिखा था कि जैसे पानी का काम है बहना, वैसे ही धरती का काम है हर चीज को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना। इस व्यक्ति की डेथ हुई 668 सीई में। 1150 में एक दूसरे शख्स हुए जो उन उनकी लिखी किताबों को नए सिरे से एलाबोरेट कर रहे थे। उनका नाम था भास्कर, भास्कर टू। उनके पिता थे, उनके उन, वो सेकंड थे, तो वो भास्कर टू थे। उन्होंने जो किताबें लिखी हैं वो उस पर उन्होंने शब्द दिया है गुरुत्वाकर्षण। और ये मैं बात कर रहा हूँ 1150 की,
एडी।
1150 सीई, हाँ एडी, एक ही बात है, मोर और लेस एक ही बात है।
सी हम्म। हम्म।
आजकल एक नया कंफ्यूजन चल रहा है।
हाँ हाँ।
और ये जो gravitational force, the theory of Newton बोला जाता है, ये हुआ है अराउंड 1600 में। तो वो जो पह मतलब हमने विमाना पुराण लिखा है, उस पर अब नासा सच में उसको उसका प्रोटोटाइप तैयार कर रहा है जिसमें फ्यूल में मर्क्यूरी यूज होता है। मर्क्यूरी का ये ये होता है कि जैसे उसको गर्म करते हैं तो वो लाइट होता जाता है। तो आप किसी चीज़ को लाइट करेंगे, बलून कैसे उड़ता है, हीलियम गर्म होता है तो लाइट होता है तो ऊपर चला जाता है। हमको आप सोचिए ना कि कैसे कोई विमान पुराण लिखेगा, कोई ऐसा शख्स विमान पुराण लिख सकता है लॉजिकली जिसको गुरुत्वाकर्षण ग्रेविटेशनल फोर्स की समझ ना हो, इम्पॉसिबल।
हम्म हम्म।
तो हम विमान पुराण लिख चुके थे, हम ग्रेविटेशनल फोर्स 668 में बोल, बोलने वाला वो आदमी मर गया।
हम्म।
उस चीज को 1687 में ये Newton's theory of gravitational force को इतनी ख्याति मिली।
हम्म।
आप 668 और आ, 1687 जोड़ेंगे ना तो 1000 साल से भी ज़्यादा होता है।
हम्म।
तो we we have been very very scientific to all the approaches.